Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Anda Keema Methi Masala बनाने का बहुत ही अलग और टेस्टी तरीका, और इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आप इस तरीके से एक बार Anda Keema Methi Masala जरूर ट्राई करके देखिए, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और अगर आप इसे एक बार बना के खा लेंगे तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Anda Keema Methi Masala बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चार बॉईल किए हुए अंडे लिए हैं और यहाँ पे मैंने दो कच्चे अंडे लिए हैं जिसका हम कीमा बना के रेडी करेंगे। अब हम सबसे पहले बॉईल किए हुए अंडों के चारों तरफ इस तरीके से कट्स लगा लेंगे। देखिए मैंने सारे अंडे में कट्स लगा लिया है। अब हम गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे। देखिए कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच लगभग मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम दोनों कच्चे अंडे को फोड़ के डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। देखिए अंडे को फ्राई करते हुए तीन से चार मिनट हो चुका है और अंडा अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो देखिए हमारा अंडा कीमा बनके रेडी है। अब इसे हम निकाल लेंगे। देखिए मैंने सारे अंडे को निकाल लिया है। अब हम इसी कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे और हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम बॉयल किया हुआ चारों अंडों को ऐड कर लेंगे और इसे हम हाई फ्लेम में चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए अंडा चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब हम ऑयल में कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। आपके पास जो भी खड़े मसाले अवेलेबल हो आप उसका यूज करें। अब इसे हम मीडियम फ्लेम में हल्का सा फ्राई कर लेंगे। देखिए खड़े मसाले हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम एक बड़ा साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और हम प्याज को मीडियम फ्लेम में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे भी हम मीडियम फ्लेम में एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे कि इसका जो कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाएगा। देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट को फ्राई करते हुए एक से दो मिनट हो चुका है और ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसी टाइम में इसमें सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम मसाला को कवर करके मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे।
देखिए मसाला से ऑयल सेपरेट होने लग गया है, यानी कि हमारा जो मसाला वो अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम दही ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़ा चम्मच दही ऐड किया है और ध्यान रखिए कि दही बहुत ज़्यादा खट्टा ना हो। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम दही को भी कवर करके मसालों के साथ अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए इससे भी ऑयल सेपरेट होने लग गया है, यानी कि हमारा जो दही है वो भी मसालों के साथ अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इस टाइम में इसमें methi ऐड करेंगे। तो मैंने 250 ग्राम methi को तोड़ के अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम methi को कवर करके मसालों के साथ मीडियम फ्लेम में चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। इसे पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये जल्दी पक जाता है। देखिए इसे पकते हुए चार से पाँच मिनट हो चुका है और देखिए methi मसालों के साथ अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम कवर करके मीडियम फ्लेम में एक उबाल आने तक पकने देंगे। देखिए इसमें एक उबाल आ चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ अंडा और अंडा कीमा को दोनों को इसमें ऐड कर लेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम कवर करके मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। देखिए इसे पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुका है। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी anda Keema methi masala बन के रेडी हो चुका है और इससे इतना अच्छा खुशबू आ रहा है कि मैं आपको इसे बता नहीं सकती। अब यहाँ पे हम गैस को ऑफ कर देंगे। अब मैं आपको गर्मा-गर्म anda Keema methi masala को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया anda Keema methi masala बन के रेडी हुआ है और आपने देखा कि इसे हमने बिल्कुल आसान तरीके से बनाया है और यकीन मानिए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अब इसे आप गर्मा-गर्म रोटी, चावल, पराठा किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से एक बार anda Keema methi masala घर पे जरूर ट्राई करके देखिए। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा और अगर आप इसे एक बार बना के खा लेंगे तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे और आप इसी तरीके से बार-बार anda Keema methi masala को जरूर बना के खाना पसंद करेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.